नमस्कार, मैं प्रेम आर्या और आप देख रहे हैं D Focus. 18 नवंबर को नहाय खाए और 19 नवंबर को खरना है, 20 नवंबर को पहला अर्घ और 21 नवंबर को दूसरा अर्घ है। हालांकि कोरोना कोविड 19 महामारी की वजह से इस बार तालाबों और नदियों के किनारे छठ महापर्व का आयोजन नहीं किया जा सकेगा। इसे लेकर राज्य आपदा प्रबंधन विभाग ने रविवार रात को दिशा निर्देश जारी किया है। इसमें कहा गया है कि छठ महापर्व के दौरान श्रद्धालु के लिए नदियों एवं तालाबों में केंद्र सरकार के निर्देशों और सोशल डिस्टेंसिंग दो गज दूरी का पालन संभव नहीं है। ऐसे में लोगों का अपने घरों में इस बार छठ महापर्व का आयोजन करना होगा। आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा जारी दिशा निर्देश स्पष्ट कहा गया है कि इस बार छठ महापर्व के दौरान किसी भी नदी, लेक, डैम या तालाब के छठ घाट पर किसी तरह का किसी तरह के कार्यक्रम का आयोजन करने की मनाही होगी। छठ घाट के समीप कोई दुकान, स्टॉल आदि नहीं लगाया जाएगा। पर्व के दौरान सार्वजनिक स्थल, पटाखा, लाइटिंग और मनोरंजन संबंधी कार्यक्रम पर पूरी तरह से रोक रहेगी। विभागीय अधिकारी के अधिकारी के मुताबिक छठ महापर्व के दौरान नदी, तालाब, डैम, लेक आदि में स्नान करने से करने वाले श्रद्धालुओं के लिए मास्क पहन मास्क पहनना संभव नहीं है। यही दो गज की दूरी का पालन भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि इस पर्व में एक जगह पर ही ज़्यादा परिवार के लोग शामिल होते हैं। यही नहीं, वहीं नदी एवं तालाब आदि के एक ही पानी में सैकड़ों भक्त भगवान भास्कर को अर्घ देने के लिए उतरते हैं। ऐसे में कोरोना का संक्रमण फैल सकता है। ऐसे में बेहतर होगा कि लोग अपने घरों पर ही यह महापर्व मनाएं। इस बार अधिकतर लोगों ने घर पर ही अर्घ देने की तैयारी की है। हालांकि पिछले वर्ष भी कई लोगों ने छतों पर अर्घ देने की व्यवस्था की थी, ये भी आपने देखा था। ये दिशा निर्देश केंद्र सरकार द्वारा जारी किया गया है, जिसे झारखंड सरकार ने भी गाइडलाइंस को दिया है। लेकिन बात करते हैं बिहार के बिहार के सरकार को लेकर, तो बिहार में छठ के महापर्व को लेकर बिहार सरकार ने भी दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। इसके तहत इस बार गंगा समेत राज्य के तमाम बड़ी नदियों के घाटों पर छठ महापर्व का आयोजन नहीं होगा, लेकिन ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में मौजूद तालाब में छठ पर्व करने की अनुमति दी गई है। इस दौरान कोविड 19 से जुड़े तमाम दिशा निर्देश का पालन कराया जाएगा। जिन तालाबों में छठ महापर्व का आयोजन होगा, वहां अर्घ से पहले और बाद में पूरे तालाब और क्षेत्र को सैनिटाइजर किया जाएगा। तो झारखंड सरकार ने साफ तौर पे कहा है कि घाटों पे इस बार छठ महापर्व की कोई अनुमति नहीं है। लेकिन जो अभी दिशा निर्देश दिए गए हैं, इस दिशा निर्देश को लेकर अभी यहाँ जो घाट की तैयारी कर रहे हैं, यहाँ पे लोगों ने, बहुत ऐसे लोग हैं जो घाट को बनाया है, घाट की तैयारी की है। तो चलिए इसमें से कुछ लोगों से बात करते हैं, जानते हैं कि जो दिशा निर्देश दिए गए हैं, इस दिशा निर्देश का कितना पालन किया जाएगा।
तो देखिए हमारे साथ एक श्रद्धालु जुड़े हुए हैं जो घाट का तैयारी कर रहे हैं, इस उम्मीद में कर रहे हैं कि कहीं सरकार का गाइडलाइन जो है बदल जाए। तो इसमें इनका क्या राय है, इसमें इनकी क्या प्रतिक्रिया जानते हैं।
कहना है कि सर हम लोग सरकार के साथ हैं, लेकिन सरकार से हम लोग अनुरोध करेंगे कि कुछ हम लोग को ढील दिया जाए या कुछ सामाजिक दूरी बना के त्यौहार को मनाने का अवसर दिया जाए या आदेश दिए घाटों में आने की अनुमति दिया जाए, कारण कि सबके घर में स्वच्छ या सुविधा नहीं है और ऐसा ही त्यौहार है कि बिना पानी का हो नहीं सकता है।
घाटों में आने की अनुमति दी जाए। अच्छा।
तो इसमें आदमी तो थोड़ा सा मजबूर भी है, लाचार भी है, इस पर सरकार को थोड़ा सा सोचना चाहिए। यही हम लोग का आदेश है, ये अनुरोध है।
तो तो देखिए ये जो है इनका कहना है कि सरकार को इसमें दोबारा सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत से लोग इन्होंने इन्होंने जो समस्या बताई उसके अनुसार कहा जा रहा है कि बहुत से लोगों के घरों में ऐसा है कि जहां पानी का, स्वच्छ पानी का व्यवस्था नहीं है, इसके लिए सरकार को इस पर दोबारा सोचना चाहिए। चलिए हम आगे और भी बात करते हैं और भी लोगों से जानते हैं कि उनकी क्या राय है।
देखिए, हम तो झारखंड सरकार का स्वागत करते हैं, केंद्र सरकार का भी स्वागत करते हैं और हम यही कहना चाहते हैं कि सभी श्रद्धालु को थोड़ा सा अवसर दिया जाए, इसमें दूरी बना के अपना किसी तरह त्यौहार को मनाया जाए।
जो भी है उनका कहना एक ही है कि <clears throat> कहीं ना कहीं इस फैसले को भी दोबारा सोचने की ज़रूरत है और कुछ ढील देने की ज़रूरत है।